ग्रोस्चॉप के DC वर्म गियर मोटर्स उन अनुप्रयोगों के लिए समाधान हैं, जिनके लिए कॉर्णर टर्न, वैकलपिक दोहरे आउटपुट या मोटर को वापस संचालित करने में असमर्थता की आवश्चक्ता होती है. DC समकोन गियर मोटर्स को निरंतर और आंतरायक कर्तव्य संचालन के लिए डिजाइन किया गया है. कई ओध्योगिक गियर मोटर्स आंतर पर फिक्स्ड स्पीड ऐसी संचालिक डिवाइस होते हैं, जबकि चर्गती फिक्स्ड गियर नुपात मोटर्स अधिक नियंतरन प्रदान करते हैं. DC गियर मोटर्स का उप्योग आमतर पर ट्रक पावर क्रेन, विंड स्क्रीन वाइपर मोटर्स, लस पावर सीट्स या पावर विंडो मोटर्स जैसे वाहन उध्योगों में किया जाता है. DC Gear Motors का उप्योग करने का एक बड़ा लाब यहां है कि Gear Assembly को विशेश रूप से टॉर्क बढ़ाने के लिए डिजाइन किया जा सकता है इसके अलावा किसी भी वांचित परिनाम की गती को कम करने के लिए Gear Working को समायोजित किया जा सकता है जो कई अनुप्रयोगों में अविश्वस्निय नियंत्रण की अनुमती देता है वर्म गियर का उप्योग या तो टॉर्क को बहुत अधिक बढ़ाने या गती को बहुत कम करने के लिए किया जा सकता है वे Gear सिस्टम में सबसे चिकने और सबसे शांत भी होते हैं जब तक कि वे उचित रूप से माउंट और लुब्रिकेटेड होते हैं वर्म गियर्स का एक अन्यलाब यह है कि उनमें मेशिंग प्रभाव अच्छा होता है वर्म गियर्सेट द्वारा उत्पन्नस सबसे बड़ी समस्याओं में से एक उनकी दक्षता की कमी, उच्छ कटोती और कम गती पर प्रमुखता है साथ एक से दस बचकर एक मिनट के अनुपात के लिए विशिष्ट क्षमताय क्रमशय 40% से 85% तक भिन हो सकती है इसके विपरीत हाइपोईड गियर्सेट आमतौर पर 95% से 99% कुशल होते है अनुपात गियर्दान्तों की संख्या के बराबर होता है, जो वर्म पर स्टार्ट थ्रेड्स की संख्या से विभाजित होता है चालीस एक के अनुपात के साथ एक तुलनियस पर गियर्सेट के लिए गियर्ण के कम से कम दो चर्णों की आवश्चक्ता होगी वर्म गियर 301 से अधिक का अनुपात प्राप्त कर सकते हैं झालीस एक का अनुपात प्राप्त कर सकते हैं